गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो bank nifty के अंदर हमें काफ़ी बड़ा गैप अप नजर आ रहा है, तो यहाँ पे हम कैसा ट्रेड ले सकते हैं? देखिए 500 से भी ज़्यादा अगर ये गैप अप है तो हमें इस चार्ट से तो कुछ हेल्प मिलेगा नहीं, हम आने वाले चार्ट के अकॉर्डिंग ही डिसीजन बनाने वाले हैं, ठीक है। अगर 500 वगैरह के नीचे आ जाता है तब तो सेल वगैरह प्लान रखा जा सकता है, इसके ऊपर ऊपर रहेगा तो कहीं ना कहीं बाइंग की तरफ ही प्लान मार्केट के अंदर बना के बैठेंगे। और nifty के अंदर भी काफ़ी बड़ा गैप अप हमें मार्केट के अंदर नजर आ रहा है, तो यहाँ पे जो बाय वगैरह करके बैठे इनको तो बिल्कुल टारगेट भी नहीं किया जा सकता, थोड़ा बहुत वार्निंग दिया जा सकता है लेकिन टारगेट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो अगर फिर भी थोड़ा बहुत सेलिंग आता है, स्पेशली bank nifty के अंदर अगर सेलिंग आता है 500 के नीचे तब तो सेल वगैरह किया जा सकता है, अदरवाइज कहीं ना कहीं बाइंग के ऊपर ही काम करने की कोशिश करेंगे। और अगर हम ज़्यादा सही से समझें तो मोमेंटम आने दीजिए, उसके अकॉर्डिंग डिसीजन बनाना सेफ रहेगा। तो वेट करते हैं ओपन होने का। तो यहाँ पे मार्केट ओपन हो चुका है, ओपन होते में थोड़ा बहुत बाइंग सेलिंग नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे हम कैसा ट्रेड मार्केट के अंदर ले सकते हैं, अभी थोड़ा सा रुक जाइए, अभी हमें होल्ड करना होगा, यहाँ पे वेट करना होगा क्योंकि 500 का सपोर्ट ले रहा है मार्केट और ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो ये कितना ऊपर जाता है कितने नीचे आता है, पहले वेट कीजिए थोड़ा बहुत, उसके बाद डिसीजन बनेगा। अभी यहाँ पे काम करें तो ट्रैप हो सकते हैं, वेट करते हैं, अभी कुछ नहीं करना यहाँ पे। तो यहाँ पे हम पोजीशन मार्केट के अंदर लेने वाले हैं। मार्केट के अंदर ज़्यादा कुछ तो समझ में नहीं आ रहा, दो तीन बातें जो मुझे समझ में आ रही है। मार्केट ने अच्छा अपसाइड का मोमेंटम किया, तो यहाँ पे क्या होता है 500 का सपोर्ट लिया डायरेक्टली, तो रैंडम बायर मार्केट के अंदर आना शुरू हो जाते हैं। तो जो रैंडम बायर होते हैं मार्केट उनको एग्जिट करवाना चाहता है और थोड़े बहुत यहाँ पे सेलर यहाँ पे एंट्री होंगे तो वैसे ही मार्केट दोबारा से निकलना शुरू हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ पे अपसाइड ही मोमेंटम करने वाला, डायरेक्टली तो मुझे नहीं लगता कि सैंतालीस पाँच सौ के नीचे काम करेगा। वो कर सकता था अगर वो एक ही कैंडल बना के नीचे आ जाता, जैसे छोटा मोटा कैंडल बनाता फिर से नीचे आ जाता, उसमें तो काम चल जाता, अब इतना जल्दी नीचे नहीं आ पाएगा। तो हम यहाँ पे कॉल में जाने की कोशिश करते हैं। नाइन हंड्रेड क्वान्टिटी अपना सैंतालीस छः सौ का रखते हैं। प्रीमियम थोड़ा सा मैंने हैवी रखा है ताकि कोई बड़ा मोमेंटम भी ना हो तो जल्दी से प्रॉफिट हो जाए, और अगर कोई अपोजिट मोमेंटम आए टाइम स्पेंड होने का, लॉस तो थोड़ा सा ज़्यादा नज़र आता है हैवी प्रीमियम में, लेकिन वो इतना जल्दी कम नहीं होता, आराम से बात बन जाती है। तो यहाँ पे भी नाइन नाइन क्वान्टिटी रखते हैं। और nifty में आज का अपना एक्सपायरी है। nifty में थोड़ा सा खतरा था, मैं आपको दिखाता हूँ, उससे पहले हम यहाँ पे अपना एंट्री कंप्लीट करते हैं। तो बात कर लेते हैं कि यहाँ पे हमने कॉल साइड का पोजीशन क्यों बनाया। देखिए nifty में थोड़ा सा ये क्लियर नहीं था कि मुझे बाई चांस ब्रेकडाउन वगैरह हो जाता है तो फिर समस्या हो जाती है। समस्या इस प्रकार होती है कि अगर आप एक इंडेक्स के अंदर काम करते हो तो उसमें प्रॉब्लम क्या होता है, जब भी कोई ब्रेकडाउन वगैरह हो जाता है फिर वो टाइम स्पेंड करना शुरू कर देता है, फिर वो टाइम स्पेंड से क्या हो जाता है, जब एक्सपायरी होता है तो इंट्राडे में एसिलेट हो जाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए कभी भी अगर आप अकेले इंडेक्स के अंदर काम कर रहे हो, अदरवाइज मैं तो साथ में काम करता हूँ। और bank nifty में आपको क्या नज़र आएगा, कि मार्केट ने 500 का सपोर्ट लिया, कंटिन्यू अपसाइड का मोमेंटम किया। तो इस प्रकार की जब सिचुएशन होती है तो नॉर्मल पर्सन भी होता है ना, उसे भी समझ में आता है कि मुझे बाय करना है, तो वो कहीं ना कहीं बड़ा प्रीमियम ना ले, लेने की कोशिश करे, छोटा प्रीमियम भी कहीं ना कहीं कॉल का ले लेता है। तो वो यहाँ पे एंटर हो जाता है, यहाँ पे एंटर हो जाता है, यहाँ पे एंटर हो जाता है। तो जब रैंडम बायर मार्केट के अंदर आ जाते हैं तो मार्केट क्या करता है, उनको निकालने के लिए, उनको साइकोलॉजी चेंज करने के लिए हमें थोड़ा बहुत सेलिंग में आ जाता है और कुछ सेलर भी यहाँ पे एंटर हो जाते हैं मार्केट के अंदर। जब ये सब कुछ काम हो जाता है फिर मार्केट क्या करता है, दोबारा से बढ़ना शुरू करता है। अब देखिए यहाँ पे दूसरी तरफ से हम समझते हैं कि मार्केट के अंदर हमें क्या नजर आ रहा है, सैंतालीस पाँच सौ का सपोर्ट ले रहा है। तो अगर मार्केट यहाँ से कंटिन्यू नीचे जाकर अगर सैंतालीस पाँच सौ के नीचे काम करेगा तो आपको कैसे लगता है कि कितने लोग यहाँ पे सेल करेंगे या नहीं करेंगे? डेफिनेटली सेलिंग में काम करेंगे और बाय करने वाले हट जाएंगे। क्यों हट जाएंगे? क्योंकि एक तो मार्केट लोअर पॉइंट को क्रॉस कर देगा, एक साइकोलॉजी नंबर को क्रॉस कर देगा। तो इतना नीचे आकर अगर एक तरफ सेलर हो जाएं या फिर एक तरफ बायर हो जाएं तो वहाँ पे मार्केट काम नहीं करता। मार्केट हमेशा एक साइकोलॉजी ऐसी बनाता है कि ना ही तो बायर को समझ में आए कि कहाँ पे काम करा है मार्केट, ना ही सेलर को समझ में आए कि मार्केट कहाँ पे काम करा है, उसके अकॉर्डिंग मार्केट काम करता रहता है। और यहीं पे ही हमें काम नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं रैंडम जो बायर आए हैं उनको एग्जिट मार्केट करवा रहा है। उसके बाद थोड़ी बहुत यहाँ पे जो सेलिंग करना चाहते हैं, जिनकी इच्छा है कि सेल करें, थोड़ा बहुत जैसे मोमेंटम आएगा मार्केट तो ज़्यादा ही बढ़ चुका है, चलो यहाँ पे सेल करते हैं, तो वो जो सेल करने वाले हैं वो इस प्रकार के मोमेंटम में ट्रैप हो जाएंगे और फिर मार्केट दोबारा से बढ़ना शुरू कर देगा। सिचुएशन खराब थोड़ी बहुत तब हो सकती थी बायर के लिए अगर मार्केट के अंदर छोटा मोटा कैंडल बनता और फिर अगर 500 का ब्रेकडाउन हो जाता तो वो जल्दी से निकल जाता और फिर वहाँ पे सेलर ट्रेड नहीं बना पाते, वो ट्रेड बनाने की कोशिश करते, फिर वो रिट्रेसमेंट रिट्रेसमेंट ऐसे करके मार्केट गिर जाता। तो वो एक अलग कहानी बन जाती है मार्केट के अंदर, डिफरेंट साइकोलॉजी बन जाता। लेकिन अब कहीं ना कहीं अपसाइड का मोमेंटम पॉसिबल हो सकता है और nifty के अंदर भी ठीक ठाक मोमेंटम आया हुआ है, तो यहाँ पे भी प्रॉब्लम मार्केट के अंदर नजर नहीं आ रहा। गैप अप काफ़ी अच्छा था, प्रीमियम हमने थोड़ा इसे हैवी रखे हैं ताकि मार्केट के अंदर जो भी मोमेंटम आए जल्दी अपने प्रीमियम बढ़ जाए और टारगेट वगैरह हमारा जल्दी से अचीव हो। अगर अपोजिट मोमेंटम आएगा तो लॉस वगैरह तो डेफिनेटली थोड़ा सा तो ज़्यादा होता है, लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं होता कि डरने वाली बात है। आराम से यहाँ पे हम काम कर सकते हैं, देखते रहते हैं मार्केट के अंदर। तो कॉल का सिंपल है, रैंडम बायर को निकाल दिया है, कुछ से यहाँ पे सेलर आएंगे, मार्केट उनके एसलेट करेगा, उसके बाद में भी मोमेंटम आ सकता है, नीचे आ सकता है, ऐसा नहीं कि आएगा नहीं, आएगा, लेकिन वो टाइम लेगा बहुत ज़्यादा। और इंट्राडे में सबसे पहले कॉल में बेनिफिट देगा, उसके बाद में भी पुट वगैरह में मार्केट काम करे। तो अभी वेट करते हैं, देखते रहते हैं। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत सेलिंग आने की कोशिश कर रहा है। देखिए छोटा मोटा सेलिंग आए तब तो अपने प्रीमियम इतने कम हो नहीं रहे हैं, लेकिन प्रीमियम से ज़्यादा हमें ये चिंता रहती है कि 500 के आसपास अगर पहुंच जाएगा ना तो मार्केट के अंदर क्या होता है, फिर वो अपसाइड की मोमेंटम नहीं कर पाता, वो फिर कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन में कन्वर्ट हो सकता है। तो मैं यही चाहता हूँ कि यहीं कहीं से मार्केट ऊपर चला जाए, ये सही जगह है मार्केट में ऊपर जाने के लिए। अब इससे ज़्यादा नीचे आया तो मार्केट के अंदर क्या होगा, अगर मान लेते हैं जैसे सैंतालीस पाँच सौ बीस आ गया या फिर पाँच सौ के आसपास आ गया, तो फिर क्या करेंगे, दूसरे लोग अपना बाय का प्लान एक्टिवेट कर लेंगे कि मार्केट नीचे मिल रहा है और उनके एसएल यहाँ पे होंगे, और एसएल होंगे यहाँ पे तो मार्केट गिर जाएगा। तो इस सिचुएशन से बचकर ही हमें काम करना होगा। तो पहले ही मार्केट ऊपर चला जाए तो बेस्ट है, इसके नीचे आ गया तो कहीं ना कहीं आप समझ लीजिए कि लॉस का एलिमेंट आपका हिट होने वाला है। यहीं से ऊपर चला जाता है तो टारगेट वगैरह आराम से हम अचीव कर लेंगे।
ठीक है, तो यही कहीं से एग्जैक्ट यहीं कहीं से। और nifty भी थोड़ा बहुत सेलिंग बाइंग करने की कोशिश करें, देखते रहते हैं। वैसे तो ज़्यादा खतरे वाली बात नहीं है, लेकिन जो बात समझ में आनी चाहिए कि कहाँ पे ट्रेड गलत हो सकता है, कहाँ पे सही हो सकता है, वो समझना ज़रूरी होता है हमारे लिए। तो वेट करते हैं, देखते रहते हैं। तो यहाँ पे ज़बरदस्त मार्केट के अंदर अपसाइड का मोमेंटम आया हुआ है और थोड़ा बहुत अगर और मोमेंटम आएगा, जैसे ये ब्रेकआउट वगैरह होगा, तब तक मे भी हम टारगेट वगैरह मार्केट के अंदर बुकिंग कर पाएंगे, जो कि हमारे लिए बेस्ट होगा। तो अभी जब बढ़ने शुरू हुए हैं तो प्रीमियम में वेट करो, देखो कि कितना आप कैप्चर कर सकते हो। जब आपको लगे कि अपोजिट जा रहा है मार्केट, वहाँ पे कुछ नहीं बन पा रहा, तो वहाँ पे लॉस काट के निकल जाओ। प्रॉब्लम क्या होती है, लॉस में हम काटते नहीं हैं और प्रॉफिट में वेट नहीं करते हैं। लगना चाहिए कम से कम, पहले आपको विश्वास होना चाहिए कि ये होने वाला है, उसके बाद मार्केट के अंदर आपकी बड़े टारगेट करने की प्रोबेबिलिटी बनती है। तो अभी अच्छा मोमेंटम आया, बहुत अच्छा टारगेट हमें नजर आ रहा है, लेकिन क्योंकि आसपास ब्रेकआउट होने को है मार्केट, तो किया जा सकता है वेट। तो यहाँ पे हम देखते हैं मार्केट के अंदर कितना कुछ कैप्चर कर सकते हैं। अभी हम वेट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर कंटिन्यू अपसाइड का मोमेंटम आ चुका है। अब हम यहाँ पे बिल्कुल भी वेट नहीं करेंगे, तुरंत एग्जिट मार्केट के अंदर करते हैं, क्योंकि टारगेट अपना ओवर अचीव हो चुका है। अब यहाँ पे लालच करने का कोई भी बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि जिस वजह से हमने ट्रेड बनाया था वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। बात कर लेते हैं शुरुआत में जो पोजीशन बनाने का डिसीजन हमने बनाया था, क्योंकि गैप अप ज़्यादा था मार्केट के अंदर, आपको 500 के से भी ज़्यादा गैप अप नजर आएगा, तो यहाँ पे कोई भी डिसीजन बनाना आसान नहीं था, मार्केट के अंदर हमें वेट करना था। उसके बाद कंटिन्यू हमें अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिला और 500 का सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर जा रहा था। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, रैंडम बायर मार्केट के अंदर आ जाते हैं। तो इसी वजह से मार्केट क्या कर रहा था, धीरे धीरे करके सेलिंग कर रहा था, ताकि रैंडम बायर मार्केट के अंदर निकल जाए और सेलर को टाइम मिल जाए सेल करने का। तो यहाँ पे धीरे धीरे सेलिंग हो रहा था और रैंडम बायर को निकाला जा रहा था। तो यहाँ पे यही समझ में आया कि 500 का ऐसे तो ब्रेकडाउन मार्केट करने को रहा, कहीं ना कहीं दोबारा से अपसाइड कोई निकलने वाला है, जैसे सेल वगैरह करने के लिए दूसरे लोग आएंगे। इसलिए मैंने क्या किया था, कॉल साइड का पोजीशन बनाया। कंटिन्यू हमें अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिला, अब ब्रेकआउट वगैरह हो चुका है, अपना टारगेट वगैरह अचीव हो चुका है। अब मार्केट कहीं से भी सेलिंग वगैरह में कन्वर्ट हो सकता है, जो कि हमारे लिए सेफ नहीं रहेगा। इसलिए मार्केट के अंदर एग्जिट करके हम निकल गए और टारगेट जो हमें मिलना था वो मिल चुका है। जो हमने रीजन के लिए ट्रेड बनाया था वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अब ज़्यादा वेट करना ठीक नहीं है। और nifty और bank nifty दोनों में कंटिन्यू अपसाइड के जब मोमेंटम आते हैं तो कभी भी सेलिंग वगैरह में मार्केट कन्वर्ट कर सकता है, इस बात का आप ध्यान रखोगे। अभी भी ऐसा नहीं कि 500 के जब नीचे आएगा ना इस बार तो वो 500 का ब्रेकडाउन करेगा, पहली बार नहीं करता है, दोबारा अगर आ जाता है तो वो कर देता है। तो ये बात आप ध्यान रख सकते हो। टारगेट वगैरह हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, इसलिए हमने एग्जिट करके मार्केट में निकल गए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।